आप देख पा रहे हैं ये टाटान एक्षन का निव गार है सिंद्द बहुत इस्धा बादार कर Sagis कि पारत बाटवी बड़ीं लूख है यह आप दख पाएंगे पिछे के साइट से लूख है और ये पिछे के साइट में लूख है यह देखिए बहुत ही बढ़िया लूप है यहां पर आप देख पाएंगे साइट में और इसका टायर देखिए बहुत बढ़िया कार है डाटन एक्षिंट का मैं आपको अंदर के दिखाता हूं इसका सीट बहुत ही पढ़िया है बैटने में पिछे का सीट और आप यहां पर दिया गया है जो आप हाथ रखने के लिए यहां रख सकते हैं और यहां पर जो ग्लास बगरा भी रख सकते हैं और बहुतनी अच्छा सीट है और यहां पर पिछे के साइट में भी ऐसी दिया गया है जो आपको अच्छी हवा मिलेगा और मीजिक सिस्टम भी आफज़ी यहां पर लोग पाएंगे और इसका हेंडल देखिए बहुत ही अच्छा हेंडल है और मैं आपको आगे के और दिखाता हूँ देखे उसका मीरेर भी कितना लूग बढ़िया है मैं आपको दिखाता हूँ उसका अंदर मैं दिखाता हूँ यह दिखे उसका अंदर का लूग दिखे यह आप देख पा रहे हैं बहुती बढ़िया लूग है अंदर का लुक देखे और यहां पर आप देख पाएंगे यह जो मेटर है और बहुत बढ़िया मेटर है यहां पर आप देख पाएंगे और यहां पर यह डिस्प्ले देख पाएंगे यहां पर आप डिस्प्ले भी देख पाएंगे यहां पर Bluetooth Connect, MP3 और Music बगरा बढ़िया सुन सकते हैं और उसका Mirror देखे और यहां पर SC Ventilation देखे और यहां पर SC, यहां पर Switch दिया गया है, यह देखे यहां पर बहुत सारा Switch होते हैं और इसका Gear Level देखे यह 6-speed Gear है, 1, 2, 3, 4 और Rear आप करेंगे, तो यहां पर एक बटन दिया गया है, यह देखे यह पीछे के साइट में एक बटन है, यह बटन को आपको इस तरह से प्रेस करके, आपको पहले प्रेस करना होगा, फिर आपको पैक करना होगा तो बेक होगा, तो नहीं होगा, और यहां पर आप देख पाएंगे, और यह बटन देख रहे हैं, यह जो डेसबोड खोलता है, इसको दबाने से यह खोल जाता है, लगाने से, यहां पर बहुत बढ़िया डेसबोड दिया गया है, और पिछे के साइट लूग देखिए, आगे पिछे, और बहुती सांदर स्टेरिंग, आप देख पाएंगे, यह बहुती अच्छा स्टेरिंग है, और यहां पर स्टेरिंग में बहुत सारे फिचर्ज देगे हैं, वोलेम बगरा, कॉल उठा सकते हैं, मूट कर सकते हैं, और दोनों साइड में हर्न दिया गया, इ इसका और बेक साइड में भी आप देख पाएंगे आप यह गाड़ी चलाएंगे तो बहुत ही सांदार गाड़ी है और चलाने में बहुत मज़ा आता है और यहां पर आप देख पाएंगे यह हैंड ब्रेक है और यहां पर कुछ यह जो ढकन है आप खोलेंगे यहां पर है और यहां पर दबंग है इसाइग सी कॉन को इक को मोड एकॉन को मोड्स पर मूड अक्टिवीट जब भी स्मीर्ड पॉट कॉट हुट होता है और यहां पर जाइड विफ एस उसे आप पर दो से हम अपर इस यहांप पर जो भी एन चापना लुट यहां पर जो तो भी आप यहां पर और आपको सिग्णल दिखाई देगा और बहुत ही अच्छा लूख है अंदर का और और मैं आपको ये कार चला के दिखाता हूं इसका इसका पर्फमंस कैसा है बहुत बढ़िया पर्फमंस है मैं आपको ये कार को चला के दिखाता हूं किस तरह से होता है पहले तो आपको ये जो क्लोज पेडल है यह आप देख पा रहे हैं ये क्लोज पेडल को प्रेस करके पहले तो गेर को न्यूटल में रखें और यहां पर स्टार्ट को दबाएं देखिए कार स्टार्ट हो गया है अब हम काड़ी को चला के आपको दिखाते हैं कितना बहुत ही अच्छा कार है जो मैं आपको यह गेर देखिए मैं गेर देखाता हूँ और यहां पर जो ब्रेक हैं पर दिखाता हूँ और आपको मैं चला के दिखाता हैं बहुत ही अच्छा है देखिए यहां पर देख पा रहे हैं यह देखिए गाड़ी चल पड़ा है बहुत अच्छा गाड़ी है वो बहुत ही अच्छा पिकप देता ह यह आप देख पाएंगे यह जो गेर है आपको सेकंड करना बढ़ेगा देखिए बहुत अच्छा गाड़ी है आप यह सीटी मोड पर है मैं आपको इको मोड पर या स्मॉड पर मोड पर करके आपको दिखाता हूं देखिए आपको दिखा रहा हूं देखिए बहुत ही आसान है चलाने में आप जब चलाएंगे यह कार को बहुत ही अच्छा कार है यह चलाने में बहुत अच्छा कार है यह चलाने में बहुत अच्छा कार है आप जब चलाएंगे तो बहुत मज़ा आएगा आप जब चलाएंगे तो यह जो रस्ता है देखें बहुत ही बढ़िया रस्ता है आप यहां पर देख पाएंगे दो बहुत ही अच्छा रस्ता है यहां पर देख पा रहे हैं मैं जा रहा हूं यहां पर यह देखें बहुत अच्छा चलाने में मज़ा आ रहा है आप भी चलाएंगे यह कार को बहुत ह है गार पॉरी अच्छा चलता है देखे स्मूथी चल रहा है फिप्टी फॉर पर आभी चल रहा है देखे बहुत अच्छा कार है अब जड़ चलाएंगे तो बहुत मजा आईगा यहां पर आप देख पाएंगे देखें आप देखाता हूं बहुत अच्छा ट्राइविंग मैं आपको दिखाता हूं बहुत अच्छा ड्राइविंग आप मॉड़ पर करके चला सकते हैं बहुत ही आसान है चलाना मैं आपको दिखाता हम यह देखिये यह चला बहुत ही बढ़िया कार है और इसका स्टेरिंग भी बहुत ही स्मूथ है और चलाने में और यह आप चलाएंगे तो बहुत मजा आएगा और बहुत ही सांदार कार है और यहां का अंदर का लुक देखे और मेरे वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक कीजे और सेर कीजे और मेरे चनल में नए है तो जरूर सस्क्राइब कर लिजे आज के लिए इतना ही धन्यवाद